अस्सलाम स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स न्यू टॉपिक है हमारे पास टेबल। अब टेबल देखते हैं कि किस तरह से वर्क करता है। आ, मैंने एक चार्ट बनाई है। चार्ट पे जाने से पहले कुछ चीज़ें बता चलूँ। स्टूडेंट्स टेबल जो है अलाउ करता है हमें कि हम डिस्प्ले करें कंटेंट जैसे कि इमेजेस हो गई टेक्स्ट हो गया इसी तरह से एटसेट्रा अगर लगा लें तो इन चीज़ों को दिखाने के लिए या लिंक्स हो गई हम टेबल यूज़ करते हैं। और टेबल किस वे में होता है? In the form of rows and columns rows and columns rows and columns की वे में होता है। सही है? अच्छा स्टूडेंट्स जो कोऑर्डिनेट करता है वो प्लेस होती है रॉस की कॉलम के साथ, ना कि कॉलम की रॉस के साथ। सही है? ये बता चलूं कि टी आर करता है कोलैबोरेट, सही है, टी डी के साथ। आपने देखा होगा, मैंने पहले भी बताया था T D and T R में ये बंद हो जाएगा। इस तरह से कोऑर्डिनेट होता है रॉ कॉलम के साथ, ठीक है। अच्छा, ये सेल जो होते हैं कांटेक्ट करते हैं डायरेक्ट वेब पेज के साथ अपने, जैसा हम जानते हैं, मैं ये कोट करूंगा तो डायरेक्ट वेबसाइट पे चला जाएगा। और इसको डिफाइन करते कैसे हैं टेबल्स को, ऐसे ये जितना भी कंटेंट है टेबल के नीचे, टेबल के अंदर आएगा। जब मैं टेबल लगाने जाऊंगा तो टेबल के टैग्स लाने बहुत ज़रूरी हैं, वरना टेबल वर्क नहीं करेगा। टेबल के टैग्स टैग्स लाया और यहाँ पर डायरेक्ट वर्क करना स्टार्ट कर दिया। अच्छा स्टूडेंट्स, अब कुछ एट्रीब्यूट्स हैं जो हम देखें किस तरह से वर्क कर रही हैं, ठीक है। यहाँ पे आ जाता हूं मैं, ये देखें कंपोनेंट्स एंड रिक्वायरमेंट। यहां पे मैंने करा क्या, पहले तो टी आर लगाया, सही, जैसा आप जानते हैं, और क्योंकि ये हेडिंग है दोनों तो मैंने करा क्या, T H, T H and T H, T H पे कंटेंट और एक और टी एच बनाया, उस पर रिक्वायरमेंट कर दिया, ठीक है, इस तरह से। अच्छा स्टूडेंट्स, कुछ एक और चीज बता चलूं, टी एच होता क्या है? T H table of headings, heading show करने के लिए। ये हेडिंग्स जो है बहुत बोल्ड हो जाएंगी जब आप शो करेंगे टी एच, सही है। यूज इसलिए किया जाता है कि हेडिंग बनाए हम, ठीक है, याद रखा जाए टी एच हेडिंग बनाने के लिए होता है, ठीक है। और टी आर रॉस के लिए होता है और टी डी कॉलम्स के लिए होता है, ये आप जानते हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमने टी एच और टी डी के टी एच के थ्रू हमने बना दिया। नेक्स्ट क्या होगी हमारी coding processor and one gigahertz मैंने क्या करा? टी आर लगाया, सही है? और टी डी करके प्रोसेसर एंड टी डी करके वन गीगाहर्ट्ज ये देखें, ये हमारी कॉलम्स हैं एंड ये हमारी रॉज हैं। ओके ये रॉ में भी आएँगे और ये भी रॉ में आएगा बट ये दोनों कॉलम्स में आएँगी चीज़ें, ठीक है? अच्छा इनमें वर्क क्या हो रहा है, ये याद रखें अलाइनमेंट हो रही है। टेबल की एट्रीब्यूशन हम पढ़ लेते हैं, टेबल की एट्रीब्यूशन होती क्या है? अगर हम यहाँ पे लिख लें, टेबल एट्रीब्यूशन अलाइनमेंट होती क्या है? वो स्पेसिफाई करता है कि टेक्स्ट को किधर आपने लेके जाना है, सेंटर, लेफ़्ट, राइट, इस तरह से करते हैं। तो अलाइनमेंट सेंटर, लेफ़्ट और राइट। नेक्स्ट क्या होता है हमारे पास? विड्थ होती है। विड्थ क्या होती है? आप जानते हैं, मैंने हमने पहले ही पढ़ा कि टेक्स्ट टेक्स्ट की जो है टेबल की विड्थ बढ़ाई जाए, ये विड्थ बढ़ाई जाए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास? बॉर्डर। ये है बॉर्डर स्टूडेंट्स, ये बॉर्डर। बॉर्डर क्या करता है कि इनेबल डिसेबल करता है कि आपको बॉर्डर लगाना नहीं लगाना टेबल पे, तो ये काम करता है। मेरी मर्जी मैं बॉर्डर लगाऊं ना लगाऊं, बॉर्डर हटा दूँगा तो ये सारी लाइंस हट जाएँगी। ओके, नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट है सेल पैडिंग होती है। ये क्या करता है, जो स्पेसेस होते हैं ना बिटवीन द एजेस, ये जो एजेस हैं इनके दरमियान स्पेसेस क्रिएट करता है। क्या? Cell padding. नेक्स्ट क्या होता है? नेक्स्ट होता है सेल स्पेसिंग। सेल स्पेसिंग क्या करता है कि सेल्स के दरमियान जो है स्पेस क्रिएट करता है। पैडिंग और स्पेसिंग तकरीबन सेम है, बस इसमें क्या होता है कि ये जो सेल्स थे ना इनके बिटवीन एक स्पेस क्रिएट करेगा। तो इस तरह से हमारे जो है टेबल्स वर्क करते हैं। स्टूडेंट्स याद रहे कि टी आर के बगैर कभी भी आप वर्क नहीं कर सकते, रॉस के बगैर, ठीक है। और क्योंकि रॉस जो है मर्ज हुआ हुआ है कॉलम के साथ, वर्क ही कॉलम के साथ करता है, ठीक है। तो ये थी हमारी टेबल और उसकी एट्रीब्यूशंस, और हमने एक कोड देखा, ये यहाँ से टी एच था, ये टी डी, ये टी डी, इस तरह टी डी करके हमने कॉलम्स को क्रिएट करा। तो स्टूडेंट्स आई होप आप स्टूडेंट आप स्टूडेंट्स को बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हुआ होगा। इन सब की एक्सरसाइज की हम प्रैक्टिस करेंगे डायरेक्ट प्रैक्टिकली। अपना ख्याल रखिएगा स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।